हे गाइस तो welcome back to my blog channel. सबसे पहले मिलिए ज्ञानवी से। इसको देखो ये क्या कर रही है, टोकरी को सर पे रखे थी। तो गाइस आप लोग कैसे हैं? आशा करती हूँ अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो गाइस आज मैं उठी थी सात बजे और मुझे करना था आज बेड साफ़, क्योंकि पाँच छः महीने से ये बेड साफ़ हुआ नहीं था, क्योंकि मेरे बेड से ना थोड़ा थोड़ा सा बुरादा सा निकलता रहता है इसमें से, तो गंदगी जल्दी हो जाती है। तो ये देखिए कितना सारा इसमें बुरादा सा हो रखा था। तो मैंने इसमें पॉलीथीन बिछा रखी थी, तो उन्हीं पॉलीथीन को उठा उठा के साफ़ किया। फिर उसके बाद मैंने नीचे तल में इसको अच्छे से कपड़े से साफ़ कर दिया था। और फिर उसके बाद मैं अच्छे से सामान को लगा रही थी और ये ज्ञान भी ना शैतानियाँ सी कर रही थी। और ये देखो मैंने बैग रखा था, उसको खोल के सामान निकालना चाह रही थी, तो मैंने पहले ही से टोक दिया था। तो फास्ट में चल रहा है तो देख नहीं पाया, तो आपको दिखाई नहीं दिया होगा। तो ये देखिए कहीं ये रख रही थी, कहीं वो रख रही थी। काफ़ी सामान तो इसने उठा उठा के दूसरी जगह रख दिया था। तो ये देखिए मैं सामान को अच्छे से एडजस्ट करने लगी थी और ये अंदर आना चाह रही थी पर आ नहीं पा रही थी। क्या हुआ, इसका पैर ना ऊपर रख गया था, तो ये ना इधर आ पा रही थी ना उधर जा पा रही थी, तो ये रोने लगी। तो फिर मैंने इसका ना फिर पैर निकाला। और ये देखिए जो गर्मी वाली जो बेडशीटें थी तो वो मैं सारी निकाल के बेड में रखने लगी थी, क्योंकि अभी इनकी फ़िलहाल कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सामान बहुत ज़्यादा है और कमरा उतना ही सही है, तो मुझे सब कुछ एडजस्ट करके ही रखना पड़ता है। तो तो जो मेरी गर्म बेडशीट है, मैंने दो गर्म बेडशीट निकाल ली थी और दो गर्मी वाली थी। तो अभी कुछ दिन के लिए यही ठीक है, जब ज़्यादा सर्दी पड़ेगी ना तो गर्मी वाली सारी निकाल लेंगे। तो ये देखिए मुझे ना ये सामान भी दे शैतानियाँ भी कर रही थी और अच्छा भी लग रहा था मुझे, क्योंकि मेरे पास कोई तो है मुझे परेशान करने के लिए, मेरी ज्ञान भी। तो सब माँ को अच्छा लगता है उनके बच्चे जब शैतानियाँ करते हैं तो। तो देखो और सामान भी मुझे पकड़ाती जा रही थी धीरे धीरे, मैं जो मांगती थी वो दे दे रही थी मुझको, तो काफ़ी हेल्प भी करती। फिर गैस मैंने दूसरा बेड भी खोल लिया था, उधर भी मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया था। फिर मैंने क्या करा और इनको ऊपर ना बेडशीट बिछा दी थी अच्छे से, क्योंकि जो भी बुरादा प्लाई से निकलेगा या कुछ भी होगा तो इसकी बेडशीट के ऊपर होगा। ये वाली बेडशीट मैं यूज नहीं करती, तो अच्छे से ए, हम साफ़ भी कर दिया करेंगे, जल्दी जल्दी गंदा नहीं हुआ करेगा। तो उसके बाद ये ज्ञानवी भी ऊपर आ गई थी और उसने ना एक ट्रे भी तोड़ दी थी, ये इधर उधर घूम रही थी तो एक ट्रे टूट गई थी। फिर ये देखिए प्लाई मैं लेके आई, बिछाने लगी थी। प्लाई गैस बहुत मुश्किल से उठा पाई थी, क्योंकि ये बहुत भारी थी, मुश्किल से उठा पाई थी। और सुबह सुबह का खाली पेट था तो दर्द होने लगा था पेट में, तो एडजस्ट नहीं हो पा रही थी, उल्टी हो गई थी। फिर दोबारा मैंने घुमा के इसको सीधा किया, तो वो उतना मैंने काट दिया था वीडियो, क्योंकि बहुत लंबा हो रहा था, तो मुश्किल से मैंने इसको एडजस्ट कर पाया था। और ज्ञान भी का तो बस यही है कि इससे मैं कह रही थी दूर हट जा भाई, कहीं उंगली ना दब जाए, इस चक्कर में डर लगता है। एक दिन इसकी उंगली दब गई थी तो तब से मुझे बहुत डर लगता है कि उसको दूर ही रखती हूँ बेड से। तो गाइस अब मिलते हैं आगे, तब तक बने रहिए। हे गाइस, तो अभी मैं नहा के आ गई हूँ और मैंने अभी चाय बना ली है और साथ में ही मैगी बनाई है आज मैंने, क्योंकि आज मन नहीं हो रहा था कुछ ज़्यादा बनाने का, तो सिंपल मैंने मैगी बना ली है, तो इसी को ही खा लिया, क्योंकि अभी टाइम डेढ़ बज गया है। मैं एक बज के दस मिनट पे नहा के आ चुकी थी और ज्ञान भी तै, को तैयार कर दिया था। फिर मैंने चाय बनाई और मैगी बना ली, बस वही खाने बैठे हैं। और थोड़े से आलू मैंने उबलने के लिए रख दिए हैं, और क्योंकि आज बहुत काम पड़ गया था मुझे बहुत ज़्यादा, क्योंकि पूरा बेड भी साफ़ किया, सामने वाला कमरा था वो भी साफ़ किया, और उसके बाद छत पूरी साफ़ की, धुली, और बाथरूम जो मेरी थी वो भी मैंने साफ़ की। तो बस अभी मुझे टाइम मिला है खाने का, थोड़ा सा आलू उबलने रख दिए तो उसकी कुछ सब्ज़ी बनाएंगे, आलू मठा के आलू बनाएंगे। तो हम आपको दिखाते हैं कि कितना टाइम हो गया है। ये देखो, तो गाइस इतना टाइम हो गया है। अभी मुझे पर्दे लगाने हैं पूरे, और जो ऊपर वाला है वो अभी नहीं लग पाएगा क्योंकि उसका पाइप का वो टूट गया है, तो वो उखड़ गया है, तो वो जब लग जाएगा तभी। तो फिलहाल गाइस अभी हम मैगी खा लेते हैं और चाय पी लेते हैं, उसके बाद हम आपसे बात करते हैं। तो गाइस चाय और <laughs> मैगी मैंने खा ली है, और चाय मतलब पी ली है और मैगी खा ली है। तो अभी मैं सुखाने लगी हूँ बाल, क्योंकि बाल गीले थे आज मैं सिर्फ धुला था, क्योंकि छत बहुत गंदी कर देते हैं ना बंदर, तो बस साफ करके फिर मन नहीं होता कि ऐसा लगता फिर सिर से ही ना आए। तो अभी देखो मैं पौने दो हो गए हैं, तो अभी मैं थोड़ी देर बाद खाना बनाऊंगी क्योंकि आज पापा की छुट्टी हो जाएगी तो ये लोग आ रहे हैं, तो खाना बनाना भी ज़रूरी है। और आलू उबाल के मैंने रख दिए हैं और अभी थोड़ी देर बाद मैं सब्ज़ी बना दूंगी, और जब आएंगे तब हल्के हल्के रोटी बना देंगे। तो देखते हैं अभी कितना टाइम लगता है, फ़ोन करके पूछ लेंगे तभी बनाएंगे। तो गाइस तो मैं गई थी अभी मार्केट, मार्केट से अभी आई हूँ, आधा घंटा हो गया है। और मैंने शाम की पूजा कर ली है, दीपक भी जला दिया है और ज्ञानवी की बोतल भी खोला दी है, क्योंकि आज थी धनतेरस, तो आज के दिन कुछ ना कुछ ज़रूर ख़रीदा जाता है, तो उसी के लिए मैं गई थी। तो धनतेरस के दिन जो भी इच्छा हो, जो भी आपके मन में हो, जो चाहते हैं वो ख़रीद सकते हैं। तो मैं लेके आई हूँ छोटू से कुबेर महाराज जी और गणेश और लक्ष्मी जी। तो और भी काफ़ी सामान लेके आई हूँ जो दीपावली के दिन यूज होता है, तो वो सारा सामान लेके आई हूँ। बस दो चीज़ें नहीं आ पाई हैं, एक तो ये फ्लावर वाली माला जो गेट पे लटकाई जाती है वो, और और ये लाइट वाली लड़ी, तो ये नहीं लेके आ पाए क्योंकि मेरे पास काफ़ी वज़न हो गया था और ज्ञानवी भी थी, दो थैले बड़े बड़े थे वो भर गए थे। और जो भी लेके आए हैं वो हम आपको कल के ब्लॉग में दिखाएंगे, आज के ब्लॉग में हम नहीं दिखा पाएंगे क्योंकि आज का ब्लॉग काफ़ी लंबा हो जाएगा, वैसे भी काफ़ी लंबा हो चुका है। तो <clears throat> guys आज के लिए हम इतना ही रखते हैं क्योंकि ए, मैं बनाने जा रही हूँ खाना और मुझे नींद भी आ रही है, आंखें ना लाल हो रखी हैं, आपको वीडियो में दिख रहा होगा। और टाइम भी नौ बज गए हैं क्योंकि ज्ञान भी ना कभी मुझे सोने नहीं देती है, वो ना खुद सोती है और ना ही सोने देती है। और रात में भी आज वो बहुत जागी और मैं भी जाग रही हूँ, फिर मुझे नींद नहीं आई थी तो इसी चक्कर में मैं सुबह जल्दी उठ गई थी। और फिर मैंने सबसे पहले आज बेड खोल लिया था और फिर उसके बाद बहुत सारी सफाई करनी पड़ी, तो बहुत ज़्यादा थकान भी हो गई। अब मैं कुछ बना खा लूँ और ये लोग देखते हैं कितने टाइम तक आ जाते हैं। फिर इनके लिए सब्ज़ी तो बना के मैंने अभी रख दी है और रोटी मैं थोड़ी देर में बना दूँगी, तब तक मैं कुछ हल्का फुल्का खा लेती हूँ। तो फिर गाइस आज का ब्लॉग आप लोगों को कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं कल न्यू ब्लॉग में, और जो लोग नए हैं तो please like share comment subscribe ज़रूर कर दिया करें प्लीज़। तो फिर मिलते हैं कल न्यू ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।